चीजों के दाम क्या था, चलिए जानते हैं। देश की आजादी के वक्त पेट्रोल की कीमत 25 पैसे प्रति लीटर हुआ करती थी, जबकि एक किलो चीनी के लिए 40 पैसे चुकाने पड़ते। नई साइकिल के लिए कम से कम 20 रुपए की जरूरत होती थी, जबकि दिल्ली से मुंबई तक अगर फ्लाइट से सफर करते तो आपको 140 रुपए चुकाने पड़ते। उस दौर की कीमतें कुछ इस प्रकार हैं। चावल 12 पैसे प्रति किलो, चीनी 40 पैसे प्रति किलो, आलू 25 पैसे प्रति किलो, दूध 12 पैसे प्रति लीटर, पेट्रोल 24 पैसे प्रति लीटर, साइकिल 20 रुपए, सोना 10 ग्राम अट्ठासी रुपए बासठ पैसे। दिल्ली से मुंबई ट्रेन फर्स्ट क्लास किराया एक सौ तेईस रुपए था। एक अखबार की कीमत तेरह पैसे और सिनेमा टिकट तीस पैसे की हुआ करती। घी पचहत्तर पैसे प्रति किलो, आटा दस पैसे किलो, दाल बीस पैसे किलो, केला बारह पैसे दर्जन, बल्ब पच्चीस पैसे, माचिस दो पैसे, टॉर्च डेढ़ रुपए और पेंसिल छह पैसे की थी। डॉलर की बात करें तो डॉलर की कीमत 1925 तक भारतीय रुपए से कम थी। वो कीमत जानकर आप हैरान हो जाएंगे। एक डॉलर हमारे दस पैसे के बराबर था। उन्नीस में एक डॉलर चार रुपए सोलह पैसे के बराबर हो गया। उन्नीस सौ पैंसठ तक एक डॉलर चार रुपए पचहत्तर पैसे के बराबर रहा, फिर बढ़कर छह रुपए छत्तीस पैसे हो गया। उसके बाद ये बढ़ने लगा। उन्नीस सौ बयासी में नौ रुपए छियालीस पैसा हुआ। उसके बाद अब ये कहां है जगजाहिर। लगातार डॉलर के मुकाबले रुपए की कीमत कम होती जा रही है। उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रकाशित एक विज्ञापन के अनुसार उस समय भारत में आकर बिकने वाली फोर्ड कंपनी की ब्यूक 51 कार की कीमत करीब तेरह हजार रुपए थी, जबकि 1930 में फोर्ड की ए मॉडल फेटन कार करीब तीन हजार रुपए कीमत में भारत में बिकती थी। वहीं क्या आप जानते हैं भारत में पहली बार रुपया कब अस्तित्व में आया? रुपए के शुरुआत की बात छठी शताब्दी ईसा पूर्व में बताई जाती है, यानी 2600 साल पहले रुपए की शुरुआत हुई थी। रुपया संस्कृत से आया है। रूपा का अर्थ होता है आकार, रुपया का अर्थ है चांदी, यानी चांदी जैसा, जबकि रुपयकम का अर्थ चांदी के सिक्के से है। हालांकि सोलहवीं सदी में शेरशाह सूरी ने अपने शासनकाल में चांदी के सिक्के को नए तरीके से पेश किया, जिसका वजन 178 कण था, रुपए के नाम से बाजार में उतारा गया।